मकर राशि अक्टूबर 2022 महीना शुभ संकेतों का, फिर भी थोड़ा संघर्ष का। अपनी तुलना किसी के साथ ना करें। यदि आप वैसा करते हो तो एक प्रकार से आप स्वयं को ही अपमानित करते हो। इस बात को मकर राशि के जातकों ने विशेष रूप से ध्यान में लेना चाहिए। प्राकृतिक कुंडली के दशम स्थान पर मकर राशि आती है। यह चर और पृथ्वी तत्व की राशि है, जिसकी अपनी स्वतंत्र विशेषता है। अन्य राशियों की तुलना में संघर्ष करने की, परिश्रम करने की प्राकृतिक शक्ति इसमें अधिक है। इसीलिए आप दूसरों के साथ अपनी तुलना कभी ना करें। जो परिश्रम आप कर सकते हैं, जो सफलता आप प्राप्त कर सकते हैं, वह प्रकृति ने आपको दिया हुआ अनमोल वरदान है। नमस्कार, मैं गुरुमा डॉक्टर ज्योति जोशी आप सभी ज्योतिष प्रेमी एवं अध्ययनकर्ताओं का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम अक्टूबर 2022 महीने के राशिफल को समझ रहे हैं। उसमें आज हम मकर राशि के जातकों के लिए यह महीना कैसा रहेगा इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का शास्त्रोक्त विश्लेषण करेंगे। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाले विशेष उपाय बताऊंगी, इसीलिए वीडियो अंत तक देखें। व्यक्तित्व की दृष्टि से विचार करें तो राशि स्वामी की स्थिति को देखना महत्वपूर्ण होता है। मकर राशि के स्वामी साक्षात न्यायाधीश शनि महाराज है, जो आपकी राशि में वक्री अवस्था में विराजमान है। 23 अक्टूबर को वे मार्गी होंगे। राशि स्वामी जब राशि में होता है तब मनुष्य की परिश्रम करने की इच्छा प्राकृतिक रूप से बढ़ जाती है, जो आप में मूल रूप से है। साथ ही व्यक्तित्व अधिक प्रगल्भ होता है, क्योंकि शनि महाराज न्यायाधीश है। वे आपको कई प्रकार के अनुभव देते हैं, जिससे व्यक्तित्व प्रगल्भ होता है। कुल मिलाकर इस महीने आपका व्यक्तित्व अधिक प्रगल्भ होगा, उसका सदुपयोग कीजिए। धन परिवार वाणी की दृष्टि से विचार करें तो द्वितीयेश की स्थिति महत्वपूर्ण होती है। मकर राशि के लिए द्वितीयेश भी शनि महाराज है, जो आपकी राशि में विराजमान है। द्वितीयेश या धनेश जब राशि में होता है तब विभिन्न मार्गों से धन लाभ होता है। विशेष रूप से आपका धनेश और पंचमेश में नवपंचम योग है। लाभेश और राशि स्वामी भी नवपंचम योग में है। संक्षेप में ऐसे कई शुभ योग निर्माण होने के कारण धन वृद्धि के कई अवसर आपको प्राप्त होंगे।
यह उत्सव पर्व का महीना होने के कारण आप अत्यधिक प्रसन्न रहेंगे। धन लाभ होने के कारण उस प्रसन्नता में वृद्धि होगी। आपको पारिवारिक सौख्य प्राप्त होगा। परिवार में कोई कार्यक्रम हो सकता है, पारिवारिक मिलाप भी हो सकता है। इस अवधि का उपयोग कीजिए। पराक्रम परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो कुंडली का तृतीय स्थान अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। मकर राशि के तृतीय स्थान में गुरु महाराज की मीन राशि आती है। महत्वपूर्ण बात है कि गुरु महाराज का गोचर वहीं से शुरू है, वह भी वक्री अवस्था में है। ज्योतिष नियमों के अनुसार वक्री ग्रह का चेष्टा बल बढ़ जाता है। परिणाम स्वरूप इस अवधि में गुरु महाराज का बल बढ़ा हुआ है। उस अनुसार गुरु महाराज आपको परिश्रम करने के लिए सूचित कर रहे हैं। उसी के अनुसार अधिक से अधिक परिश्रम करने की सलाह आपको दी जाती है। वास्तु, वाहन, भूमि, सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो यह सभी चीजें कुंडली के चतुर्थ स्थान से निर्धारित होती है। मकर राशि के चतुर्थ स्थान में राहु और हर्षल जैसे दो पाप ग्रहों का गठबंधन हुआ है, जिस कारण कहीं न कहीं एक नकारात्मक वातावरण तैयार होना, घर की सुख शांति भंग होना, सौख्य कम होना जैसे योग निर्माण होते हैं। जो जातक नई वास्तु या वाहन लेने के विचार में है, उन्हें थोड़ी प्रतीक्षा करने की सलाह दी जाती है, क्योंकि उसके लिए यह अवधि कतई उचित नहीं है। वैसे भी इन चीज़ों को रोज रोज लिया नहीं जाता, इसीलिए थोड़ी प्रतीक्षा करें। शुभ काल की प्रतीक्षा करने आपके लिए उचित रहेगा। शिक्षा, इष्टदेव का सहयोग, प्रणय की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना आपके लिए शुभ कहा जा सकता है। विशेष रूप से जो मकर जातक उच्च शिक्षा में है, उनके लिए अत्यंत शुभ योग निर्माण होने वाले हैं। उन शुभ योगों का सदुपयोग कर सफलता प्राप्त करना आपके लिए सरल रहेगा। इष्टदेव से आपको भरपूर आशीर्वाद मिलेंगे, लेकिन उस तुलना में प्राथमिक शिक्षा लेने वाले जातकों को थोड़ा अधिक संघर्ष करना पड़ेगा, अर्थात थोड़ा अधिक अध्ययन करना पड़ेगा। इस बात को ध्यान में लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।
स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी, शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए यह महीना सामान्य रूप से लाभकारी है, ऐसा हम कह सकते हैं। जिन्हें कर्जे की आवश्यकता है उन्हें वह प्राप्त होगा, लेकिन अत्यधिक आवश्यकता होने पर ही कर्ज का विचार करना चाहिए।
अन्यथा कर्ज के विचार का त्याग करना उचित रहेगा। प्रतिस्पर्धियों पर आप विजय प्राप्त करेंगे, शत्रुओं को पीछे छोड़ देंगे। कोर्ट कचहरी में किसी केस पर आपका कामकाज शुरू हो और आपका पक्ष उचित हो तो उसमें भी सफलता मिलने की संभावना है, इसीलिए उस दृष्टि से अधिक प्रयास कीजिए। नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो नौकरी करने वाले मकर जातकों के लिए यह महीना लाभकारी कहा जा सकता है। आपको कई दृष्टियों से अपना कर्तृत्व सिद्ध करने के अवसर प्राप्त होंगे। आपकी बुद्धिमत्ता, आपका कर्तृत्व, आपका ज्ञान वरिष्ठों के सामने आएगा, जिससे आपको अत्यंत शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। व्यावसायिक मकर जातकों के लिए यह महीने का प्रथम पखवाड़ा भले ही लाभकारी हो, लेकिन दूसरे पखवाड़े में कहीं न कहीं नुकसान होने की संभावना है। अनुचित स्थान पर निवेश करना, अनुचित व्यक्ति को पैसे उधार देना जैसी चीजें होकर आर्थिक नुकसान होने के योग दिखाई दे रहे हैं, इसीलिए उस दृष्टि से थोड़ा सावधान रहे। कोई भी व्यवहार करने के पहले थोड़ा विचार करें, वह लाभकारी रहेगा। भाग्य एवं शुभ संकेतों की दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए उत्सव पर्व का यह महीना कई शुभ संकेतों से भरा है। विशेष रूप से राशि स्वामी राशि में, राशि स्वामी पंचमेश में होने वाला नवपंचम योग, राशि स्वामी भाग्येश में होने वाला नवपंचम योग, राशि स्वामी और लाभेश में होने वाला नवपंचम योग, लाभेश भाग्येश में होने वाला नवपंचम योग, ऐसे कई शुभ योग आपकी कुंडली में है। परिणाम स्वरूप आपको कई दृष्टियों से अत्यंत शुभ फल प्राप्त होंगे। इन नवपंचम योगों के कारण प्रथम, द्वितीय, पंचम, भाग्य, दशम और लाभ जैसे महत्वपूर्ण स्थान एक ही समय पर बलवान हुए हैं। परिणाम स्वरूप उसके शुभ फल आपको प्राप्त होंगे। कर्म की दृष्टि से विचार करें तो कर्मेश की स्थिति को देखना आवश्यक होता है। मकर राशि के कर्मेश शुक्रदेव कर्म के व्यय स्थान में और अपनी नीच राशि में विराजमान है, अर्थात यह स्थिति केवल महीने के शुरुआत में रहेगी, क्योंकि शुक्रदेव 18 अक्टूबर को राशि परिवर्तन कर तुला राशि अर्थात स्वराशि में प्रवेश करेंगे। तब कर्मेश कर्मेश कर्म स्थान में यह स्थिति निर्माण होगी। कुल मिलाकर महीने के प्रथम पखवाड़े में कर्म करने की अपेक्षा उसे टालने का आप अधिक प्रयास करेंगे, वैसी वृत्ति आप में विकसित होगी दूसरे पखवाड़े से, लेकिन आप अपने मूल स्वभाव के अनुसार उचित कर्म करेंगे। उस अवधि में आर्थिक नुकसान के भी योग है, इसीलिए आप उस दृष्टि से सावध रहे, ऐसी सलाह आपको दी जाती है।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए। लाभ की दृष्टि से विचार करें तो मकर राशि के लिए लाभेश मंगल देव होते हैं, जो आपके पंचम स्थान में विराजमान है। वहाँ शुक्रदेव की अर्थात उनके शत्रु ग्रह की राशि आती है। उसी समय शुक्रदेव नीच अवस्था में है। कुल मिलाकर लाभ की दृष्टि से यह अवधि आपके लिए थोड़ा संघर्षपूर्ण रहेगा, ऐसा हम कह सकते हैं। फिर भी आप अपने कर्मों पर विशेष ध्यान दें। आज नहीं तो कल आपको लाभ अवश्य प्राप्त होगा, क्योंकि कर्म कभी व्यर्थ नहीं जाते। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में लीजिए। व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो इस महीने मकर जातकों के लिए यात्रा के कई योग निर्माण होने वाले हैं। नज़दीक या कहीं दूर यात्रा आप कर सकते हैं, रिश्तेदारों के पास जा सकते हैं। इस यात्रा में आपका खर्च भी होगा। विदेश जाने के योग निर्माण होने वाले हैं। जो मकर जातक विदेश में है वे भारत आ सकते हैं। कुल मिलाकर यात्रा हो तो उस पर खर्च होता है। साथ ही मनुष्य जीवन को कुछ प्रतिदिन खर्च लागू रहते हैं। जो मकर जातक विदेश में है उनके लिए इस यह अवधि उन्नति का, प्रगति का कहा जा सकता है। उन्होंने उसका लाभ उठाना चाहिए। हर दिन किसी के लिए समान नहीं होता। जीवन सुख दुख और उतार चढ़ाव से भरा है। उस अनुसार महीने के कुछ दिन सभी के लिए शुभ होते हैं तो कुछ दिन अशुभ, तनाव और संघर्ष से भरे होते हैं। उस अवधि में हम कैसा व्यवहार करते हैं, इससे हमारी सफलता निर्धारित होती है। उस दृष्टि से विचार करें तो मकर जातकों के लिए 6, 15 और 24 यह दिन शुभ रहेंगे। इसीलिए प्रयास करना है कि इन दिनों में आवश्यक कामों को पूरा किया जाए। तो 4, 12 और 22 यह दिन अशुभ रहेंगे तो हो सकता है इन दिनों में आपका संघर्ष बढ़े। इसीलिए आपको इन दिनों की उचित योजना बनानी होगी ताका, ताकि आपका और आपके अपनों का मानसिक स्वास्थ्य बना रहे। उपायों की दृष्टि से ज्योतिष में छोटे-छोटे और बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए हैं। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता बढ़ाने का उनमें सामर्थ्य होता है। उस अनुसार इस महीने के उपायों का विचार करें तो हमारी भारतीय संस्कृति में अक्टूबर महीने का विशेष महत्व है। 2022 के अक्टूबर महीने में दशहरा, कोजागिरी पूर्णिमा, दिवाली जैसे त्यौहार है। परिणाम स्वरूप इस महीने के उपायों का बड़ा महत्व है। दशहरा दिवाली के लिए हम स्वतंत्र वीडियो बनाते हैं, लेकिन उससे पूर्व इस महीने करने वाले उपायों की दृष्टि से श्री कृष्ण के कई नाम हैं जो सांसारिक समस्याओं को कम करने के लिए उपयुक्त माने जाते हैं। राशि के अनुसार मैं आपको नाम देने वाली हूँ। पहले दिन 108 बार किसी मंत्र का जाप करें तो वह सिद्ध होता है। उसके बाद प्रतिदिन केवल पांच बार ही मंत्र का जाप किया तो भी चलता है। उस अनुसार मकर जातकों के लिए नंदपुत्राय श्यामलांगाय बालवपुषे कृष्णाय गोविंदाय गोपीजनवल्लभाय स्वाहा, यह मंत्र सूचित किया जाता है। इस मंत्र का आपको जाप करना है जिसके आपको अत्यंत शुभ फल प्राप्त होंगे। इस प्रकार हमने मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए अक्टूबर महीना कैसा रहेगा यह समझाने के लिए बारह वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो लिखिए जय ज्योतिष। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।